शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। वाड़ी के सड़कों पर जलजमाव होने से नागरिकों का स्वास्थ्य खतरे में है। वार्ड की सीमा विवाद पर फंसे आम जनता, पाँच साल तक नगर सेवकों ने नहीं दिया ध्यान, नागरिकों का नगर परिषद पर है आरोप। वाड़ी नगर परिषद के शाहू लेआउट के विकास नगर में सड़कों का निर्माण सही तरीके से नहीं करने से पहले ही बारिश ने नगर परिषद की पोल खोल रखी है। दो दिन हुए बारिश में वाड़ी की सड़कें जलमय हुई, लोगों को सड़क पर चलना मुश्किल हुआ। भारी मात्रा पर सड़कों पर जलजमाव होने के कारण सड़क पर तालाब जैसा नजारा दिख रहा है। जलजमाव के कारण नागरिकों का स्वास्थ्य खतरे में आने की संभावना जताई जा रही है। डेंगू, मलेरिया जैसे बीमारियों का घर आसपास बन रहा है। साहू लेआउट विकास नगर वार्ड क्रमांक सात व आठ के बीच में फंसा है, जिस कारण पाँच साल बीतने के बाद भी यहाँ की सड़कों पर किसी ने ध्यान नहीं दिया। नागरिकों ने बताया कि बरसात में यहाँ पर जलजमाव होने से दिक्कत हो रही है। एक बार जलजमाव होने पर बरसात समाप्त होने के बाद भी पानी निकासी नहीं होता। वार्ड क्रमांक सात के नगर सेवक प्रेम झाड़े है। पाँच साल तक इन्होंने ध्यान नहीं देने का आरोप नागरिकों ने लगाया। प्रेम झाड़े ढाई साल नगर परिषद अध्यक्ष भी रहे, फिर भी सड़क पर ध्यान नहीं देने से नागरिकों ने रोष व्यक्त किया है। इस परिसर में बड़े-बड़े गोडाउन बने हुए हैं। बड़े ट्रकों का यहाँ पर आना जाना रहता है। बच्चे स्कूल जाते वक्त और कुछ सामान खरीदना हो तो इसी रास्ते पर जाना पड़ता है। पानी जमा होने के कारण एक किलोमीटर घूम कर जाना पड़ता है। वाड़ी नगर परिषद ने पाँच साल में सड़कों पर करोड़ों रुपए खर्च किए, लेकिन साहू लेआउट व विकास नगर की सड़कें क्यों नहीं बनाई, यह सवाल लोगों ने उठाया। परिसर के नागरिक गोडाउन से परेशान हैं। रेसिडेंस परिसर में गोडाउन के लिए परमिशन कैसे दी गई, ऐसे सवाल वहां रहने वाले नागरिक उठा रहे हैं।
INBCN के माध्यम से मांग करते हैं कि ऐसी स्थिति भी जिस तरह स्थितियां बनी है वार्ड नंबर सात और आठ के बीच में दोनों अपने आप को बोलते हैं न मेरे कब्जे में न मेरे कब्जे में है, इसकी जांच सरकार के द्वारा कराई जाए, जिला कलेक्टर के द्वारा कराई जाए। जिला कलेक्टर जब इसमें हस्तक्षेप करेंगे तो दूध का दूध पानी का पानी होगा कि यहाँ पे कितनी बड़ी समस्या है। यहाँ के पानी आज corona की महासंकट की बीमारी पूरा देश जूझ रहा है, अपन भी जूझ रहे हैं, घर से बाहर कोई नहीं निकल रहा है, अपने काम से काम में बाहर निकल रहा है, लेकिन ऐसे खतरनाक अगर पानी भरेंगे ये पानी की इतनी दुर्दशा खराब होगी तो आने वाली स्थिति कितनी भयानक होगी ये सबको मालूम है। दूसरी बात बताना चाहता हूँ, जो गोडाउन है, गोडाउन अगर रेसिडेंशियल के अंदर में है, गोडाउन को तत्काल प्रभाव से हटाया जाए। अगर बड़े से बड़े ट्रक रेसिडेंशियल गोडाउन का घर प्रवेश करेंगे, रोड में प्रवेश करेंगे, उसके लिए हम रोकने का भरपूर प्रयास करेंगे। अंदर में ट्रक नहीं आने देंगे, अपनी रेसिडेंशियल के यहाँ से गोडाउन बाहर निकालें और बाहर निकाल के अपना कारोबार करें। अगर गोडाउन के अंदर में ट्रक आती है तो गोडाउन और की जवाबदारी बनती है कि वहाँ पे रोड की व्यवस्था करे। रोड की कैपेसिटी कितनी अच्छी है, कितने उससे सीमेंट कंक्रीट से बनाया जाता है, उसके वजन से बनाया जाता है। लेकिन ये दस चक्के बीस चक्के जो ट्रक आते हैं अधिक मात्रा में ओवरलोड होते हैं, जिसकी वजह से रोड टूटने का पूरी संभावना रहती है। इसकी जांच शासन प्रशासन से द्वारा अतिशीघ्र। अभी जैसा आपने यहाँ पे देख रहे हैं कि पानी का क्या जलाशय भरा हुआ है, इस विषय पर हमने यहाँ के नगर परिषद का अध्यक्ष जो प्रेम भाऊ झाड़े हैं, उनको हमने इसके पहले भी अवगत कराया। उन्होंने बोले नाली काम चालू है, लेकिन नाली काम कहाँ चालू है, कैसे चालू है पता नहीं। यहाँ की स्थिति इतनी दयनीय हो चुकी है कि वाड़ी नगर परिषद के सब सबसे ज़्यादा अगर पानी भरा है तो इस जगह में भरा है। इसके अंदर में सात और आठ नंबर वार्ड आते हैं, वो बोलता है मेरे कब्जे में नहीं है, बोलता है मेरे एरिया में नहीं, तो है किसके एरिया में? नगर परिषद का वाड़ी अलग है क्या? क्या ये क्षेत्र अलग है क्या? आज सबसे बड़े इलेक्ट्रिक का पोल की सबसे बड़ी समस्या है। यहाँ इतना पानी भर जाता है कि यहाँ के करंट उतर जाते हैं। बच्चे यहाँ पे तीन चार गली के बच्चे कम से कम सौ बच्चे स्कूल आना जाना करते हैं, दुकानों में सामान लेने के लिए करते हैं। इस पानी में अगर कोई जहरीला कांच गिर जाए, लोहा गिर जाए, उनके पैर में धंस जाए तो उसके जान माल की कौन जवाबदारी लेगा? न यहाँ का प्रशासन सुनता है, न शासन सुनता है। हमको ये नहीं पता कि सरकारी रिकॉर्ड में पैसे निकाल लिए जाते हैं, रोड का काम क्यों नहीं किया जाता है। हम नगर परिषद वाड़ी के या कलेक्टर महोदय से, महाराष्ट्र सरकार या प्रशासन, nagpur जिले प्रशासन से मांग करते हैं कि इसकी निष्पक्ष जांच कराई जाए। कुछ लोग कागज़ पे पैसे निकाल लिए हैं, काम हो गया है, लेकिन अस्थायी तौर पे रोड का काम नहीं हुआ है, न विकास हुआ है, न कुछ नहीं हुआ है। पूरी वाड़ी की वाड़ी ठप के ठप पड़ी है। आज बरसात में पोल खुल रहा है।
देखो ना कितना गंदा पानी है, वो दिन भर में कम से कम पचासों ट्रक जाते, गाड़ी वाले जाते, उससे वो पानी की कंडीशन कैसी होती होंगी। ऊपर से बच्चे आने जाने का कोई साधन नहीं है, इधर से कोई रोड नहीं है, जो भी जाएगा पूरा एक किलोमीटर घूम के जाता है और यहाँ से शॉर्टकट पड़ता है। तो फिर आप ये इसका कई बार हमने इसमें रिपोर्ट किया है, व्हाट्सएप पे मैसेज भी किए नगर परिषद वाले को, उनने बोला भी कि हम भेज रहे हैं देखने के लिए, लेकिन मेरे ख्याल से एक हफ्ता हो गया मैंने किया था, लेकिन अभी तक कोई नहीं आया। कितने दिन से ये पूरा साल हो गया है जब से वो, वो उधर का रोड बना है, गोडाउन एरिया वाला, वो रोड को इतना ऊंचा कर दिया कि वो पानी ये पूरा गड्ढा हो गया। अब जब रोड बनाते हैं तो सामने वाले को, बाजू वाले को तकलीफ देते हैं क्या? रोड क्यों बनाई जाती है कि पानी आराम से, आराम से लोगों को जाने के लिए जगह मिले। ये वार्ड पता ही नहीं कौन सा है, यहाँ के विधायकों को भी नहीं मालूम सात है या आठ है, ना यहाँ के ग्राम पंचायत वाले को मालूम है कि यह वार्ड नंबर कौन सा है। यहाँ कभी कोई झाड़ू लगाने वाला नहीं आता है, कभी कोई कचरा उखाड़ने वाला नहीं आता है। ज़्यादा ही बोलेंगे तो एक आध महीने में एक बार आ जाता है। अब देख लो ये एरिया का सफाई, ये बिजली का खंभा दौलत सभागृह के पास वो वहाँ पे था एक दौलत सभागृह, वहाँ पे बिल्डिंग बनी है, कॉम्प्लेक्स बने है। वो कॉम्प्लेक्स वाले ने पैसे दे के वो वहाँ से हटा के इसको यहाँ पे लगवाया। जब हमने यहाँ पे ऑब्जेक्शन किया तो वो बोले कि आपकी जगह नहीं है, ये बाजू वाले की जगह है।
तकलीफ़ क्यों नहीं हो रहा जी? यहाँ से दस दस चक्के के ट्रक जाते हैं, क्योंकि इधर अगर रोड जाम रही तो सामने वाला इधर से ही आता है। और उनको अगर मना करो तो वो बोलते हैं कि आप मना कैसे कर सकते हो, ये रोड आपका नहीं है।
आज आज मालूम है पंद्रह साल हो गए बीजेपी का संसद ये एमएलए है यहाँ।
हाँ।
दस साल हो गए गरी का संसद है यहाँ का।
हाँ।
देश में रोड बना रहा है। हाँ अध्यक्ष है वो। आज आज आठ महीना होगा पानी थम रहा है यहाँ। मैं पहले बोला था कि गोडाउन गोडाउन का रोड को ऊंची मत करो। ऊंची करना तो इसको करो पहले।
INBCN news के लिए वाड़ी से सुनील शेट्टी के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।